Rose Tree दो चाय और।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आंचल और मैं आपको मिलवाने वाली हूँ अपने घर के लोगों से और आइए मैं आपको दिखाती हूँ वो क्या क्या काम करते हैं। देखें तो मेरी माँ कहाँ है, सारा दिन वो घर के काम में लगी रहती हैं। देखो अभी भी वो रसोई में खाना पका रही हैं। तो मेरी जो माँ है वो करती हैं घर का काम। और देखें तो मेरे पापा भी आ गए हैं। जानते हैं वो क्या है? वो हैं एक वकील यानी कि लॉयर। वो लोगों का केस लड़ते हैं। और मैं हूँ अजय और अभी मेरी मम्मी मुझे पढ़ा रही हैं। मेरी मम्मी भी आंचल यानी मेरी जो दोस्त हैं आंचल, उसकी मम्मी की तरह घर का काम करती हैं और वो मुझे पढ़ाती भी हैं। आप जानते हैं मेरे पापा भी पढ़ाते हैं, लेकिन वो स्कूल में पढ़ाते हैं। वो एक शिक्षक हैं यानी कि टीचर। पर मम्मी पढ़ाती तो आप भी हो, पर आपको पैसे क्यों नहीं मिलते? क्योंकि मैं तो तुम्हें पढ़ाती हूँ, तुम तो घर पर ही हो ना। तो क्या घर पर पढ़ाने के पैसे नहीं मिलते? अगर ट्यूशन पढ़ाती तो मिलते, क्योंकि तब मैं किसी अपने को नहीं पढ़ाती। जैसे तुम्हारे पापा स्कूल में जाकर बाहर का काम करते हैं, दूसरों को पढ़ाते हैं, तो उन्हें उसके पैसे मिलते हैं। अच्छा आंटी, तभी मेरी मम्मी को भी उनके काम के पैसे नहीं मिलते, क्योंकि वे घर का काम करती हैं, जैसे आप करते हो। हाँ बेटा, कुछ काम के पैसे मिलते हैं और कुछ के नहीं। जो काम हम खुद के लिए या घर के लिए करते हैं उसके हमें पैसे नहीं मिलते। पर हर काम होता है ज़रूरी। सोचो अगर मैं बाहर जाकर काम ना करूँ तो खाना खरीदने के पैसे कहाँ से आएंगे? और अगर तुम्हारी माँ खाना ना पकाए तो हम क्या खाएंगे? इसलिए हर काम है ज़रूरी और यह भी ज़रूरी है कि हम एक दूसरे की काम में मदद करें। तो दोस्तों, हमने देखा कि किसी काम के पैसे मिलते हैं तो किसी काम के पैसे नहीं मिलते, लेकिन हर काम होता है ज़रूरी। क्या आपके आसपास भी जो लोग हैं, यानी आपके घर के लोग या बाहर के लोग, वो जो काम करते हैं, उसके पैसे मिलते हैं या शायद नहीं मिलते? क्या आप भी ऐसा कोई काम करते हैं जिसके आपको पैसे मिलते हों और ऐसा कोई काम जिसके आपको पैसे नहीं मिलते हो? आपको क्या लगता है, क्या दोनों ही काम ज़रूरी हैं?